हेलो भाइयों, कैसे हो? उम्मीद है आपकी पढ़ाई बहुत अच्छी चल रही होगी। तो ये Algebra का सत्रहवां लेक्चर है। इससे पहले सोलह लेक्चर्स मैंने लिया है Algebra का और उसमें डिफरेंट डिफरेंट वैरायटीज़ के क्वेश्चंस को सॉल्व कराया है और वो सारे क्वेश्चन एसएससी के पूछे हुए पुराने क्वेश्चंस हैं और वो क्वेश्चंस जो मैंने पिक किया है सीजीएल के पेपर से, CHSL के पेपर से, CPO के पेपर से। तो अगर आप आपने वो सब वीडियोस नहीं देखी है तो प्लेलिस्ट में जाइए चैनल के अंदर और वहाँ जाके वो वीडियोस को ज़रूर देखिए, क्योंकि ये पूछ वो पिछले पुराने पूछे हुए क्वेश्चंस हैं और उनसे आपको आइडिया लग जाएगा कि एसएससी के पेपर के अंदर कैसे कैसे क्वेश्चंस आते हैं और आप अपनी पढ़ाई को भी अच्छे से गाइड कर पाओगे जब आपको पता चल जाएगा कि एग्ज़ाम्स में क्वेश्चन कैसा पूछा जा रहा है, बेस क्या है, पैटर्न क्या है। तो एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करने में आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और Algebra को आगे कंटिन्यू करते हैं। और इस वीडियो में जो भी क्वेश्चन मैं सॉल्व कराऊंगा वो भी अगेन सब एसएससी के पूछे हुए क्वेश्चंस होंगे। ये आपका पहला क्वेश्चन है। If a cube is equals to one one seven plus b cube and a is equals to three plus b, then the value of a plus b is. आपको दो कंडीशन दी है, एक तो ये लिखा है आपके पास और आपके पास ये लिखा है और आपसे पूछा है a plus B की क्या वैल्यू होगी। चार ऑप्शन आपको दिया है और CGL 2016 का पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो देखिए आपसे पूछा है कि a plus B क्या होगा और ये जो लिखा है अगर इसको थोड़ा सा मैं सिंप्लीफाई करूं तो अगर आप b cube को लेफ्ट में लेकर आ जाएंगे, लेफ्ट साइड में, तो कुछ ऐसा आपको दिखेगा, a cube minus b cube बराबर वन वन सेवन। और इसको थोड़ा सा मैं अगर सिंप्लीफाई करके लिखूं तो ये b को आप लेफ्ट साइड में लेकर आएंगे तो ये लिखा है a minus b is equals to three. और फिर आपसे पूछा है कि a plus B क्या होगा। आपसे क्वेश्चन कहता है कि a plus B की क्या वैल्यू होगी, क्वेश्चन मार्क। अब देखिए इस क्वेश्चन को करने का दो तरीका। पहला मेथड ऑलरेडी मैंने करा दिया है, बता दिया है। अगर आपने वो मेथड के थ्रू अगर आपने इसको नहीं सीखा है तो चैनल में जाइए, प्लेलिस्ट के अंदर इस पे बेस्ड फॉर्मूले के थ्रू मैंने ऑलरेडी वीडियो कवर कर दी है। प्लेलिस्ट में जाएंगे तो आप Algebra के प्लेलिस्ट में जाइए, आपको वहाँ सब मिलेगा। तो मेथड के थ्रू मैंने ऑलरेडी समझा दिया है। अब देखिए अगर मैंने पहले भी आपसे कहा है, पुरानी वीडियोस में भी कहा है, अगर आपने नहीं देखी है तो प्लीज़ जाके आप Algebra के सेक्शन में जाइए, प्लेलिस्ट में जाइए और वहाँ वीडियोस को देखिए। अगर क्वेश्चन हिट एंड ट्रायल से होता है मतलब गेसिंग करके होता है, तो आप उससे करिए, ज़्यादा बेहतर होगा, ना कि फॉर्मूला चूज़ करिए, फॉर्मूला रखिए, वैल्यू पुट करिए, क्योंकि ज़्यादा टाइम लगेगा ना, बट हमें कम से कम टाइम में आंसर लेकर आना है। तो हिट एंड ट्रायल अगर थोड़ा यहाँ लगाएंगे तो ईजिली आंसर मिलेगा। देखिए ए और बी का डिफरेंस तीन दिया है, ए और बी का डिफरेंस आपको यहाँ पे ए माइनस बी तीन दिया है, ओके, और यहाँ A cube minus B cube एक सौ सत्रह दिया है, मतलब ए और बी का क्यूब करके अगर डिफरेंस लिया जाए, मतलब माइनस किया जाए तो एक सौ सत्रह आता है। तो अगर हम थोड़ा सोचें दिमाग से कि एक सौ सत्रह कौन से नंबर के क्यूब के पास है, अगर मैं कहूँ आपसे पाँच का क्यूब एक सौ पच्चीस होता है, पाँच का क्यूब एक सौ पच्चीस होता है, तो एक सौ पच्चीस के आसपास ही एक सौ सत्रह लिखा है। तो अगर एक बार मतलब थोड़ा मेंटली अगर सोचा जाए कि कहीं ऐसा तो नहीं कि ए की वैल्यू फाइव है, ए की वैल्यू फाइव है, तो अगर यहाँ हम फाइव रख देंगे तो फिर तीन कब आएगा, बी हमें टू लेना पड़ेगा। अगर बी की वैल्यू टू हो जाए तो फाइव माइनस टू कितना होता है, तीन, तीन होता है। तो फिर हम यहाँ भी बी को दो रख के देखेंगे, जैसे हमने यहाँ बी को दो रखा, फाइव माइनस दो कर दिया, अगर बी को हम दो रखते हैं तभी ये कंडीशन सेटिस्फाई करेगी, फाइव माइनस दो तीन होता है। अगर यहाँ फाइव रखेंगे तो फाइव का क्यूब एक सौ पच्चीस और यहाँ बी को दो रखेंगे दो का क्यूब आठ होता है, एक सौ पच्चीस में से आठ निकाल देंगे तो एक सौ सत्रह बचता है। मतलब ए बराबर पाँच और बी बराबर दो, ये कंडीशन सेटिस्फाई कर रही है इसको भी और इसको भी। तो आपको हिट एंड ट्रायल से ट्राई करना पड़ेगा, ओके। और देखिए जब आप थोड़ा दिमाग हिट एंड ट्रायल पे लगाएंगे और बार बार क्वेश्चन को हिट एंड ट्रायल से करेंगे, करने की कोशिश करेंगे, अगर डेटा आसान दिया है, वैल्यू इस तरीके से देखिए इंटीजर में आसान आसान वैल्यू दी है, तो आप आसानी से कर सकते हैं। बस ए पाँच मिल गया, बी दो मिल गया, तो ए प्लस बी तो पूछा था, पाँच दो कितना होता है, सात होता है, ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। अगर आप फॉर्मूला से करने जाते तो अच्छा खासा टाइम चला जाता है इसके अंदर, बट ये क्वेश्चन देखकर आपको समझ जाना चाहिए। क्वेश्चन के ऊपर इतनी प्रैक्टिस करिए कि आपका दिमाग चलना शुरू हो जाए। वैल्यू देखकर आपको खुद समझ में आ जाना चाहिए कि हाँ ये क्वेश्चन हिट एंड ट्रायल से पक्का निकलेगा। इस तरीके से आपको प्रिपरेशन अपनी करनी है। और फॉर्मूले के थ्रू तो सारे स्टूडेंट्स करते हैं, तो फॉर्मूले के थ्रू वही टाइम ज़्यादा लगेगा आप करने जाएंगे, बट हिट एंड ट्रायल से करेंगे और डाटा आसान रहेगा तो फटाफट आंसर मिलेगा। और डाटा आसान है उसके बावजूद भी आप हिट एंड ट्रायल से नहीं कर रहे हैं, फॉर्मूले से कर रहे हैं, तो मतलब आप पीछे हैं। और डाटा आसान है, हिट एंड ट्रायल से गेसिंग करके ऐसे करके फटाक से आंसर मारेंगे, आगे बढ़ेंगे, तो आपकी स्पीड ज़्यादा अच्छी और ज़्यादा फास्ट होगी और दूसरों स्टू-, दूसरे स्टूडेंट के कंपैरिजन में। ओके, तो चलिए अगले क्वेश्चन पे हम बढ़ते हैं। आपका अगला क्वेश्चन है, if under root five x minus six plus under root five x plus six is equals to six, then what is the value of x. C G L दो हज़ार सत्रह का क्वेश्चन है, चार ऑप्शन है। अब देखिए आपको x की वैल्यू निकालनी है, ये x आपको निकालना है, मतलब ये चार ऑप्शन में से कोई एक ऑप्शन x की वैल्यू को रिप्रेजेंट करता है।
तो और आपको जो कंडीशन दी है, देखिए ये कंडीशन दी है आपको, ये जो कंडीशन लेफ्ट साइड में बराबर छः के है। तो हम क्या करेंगे कि कभी भी ऐसा नहीं करेंगे कि यहाँ से सॉल्व करके x निकालेंगे, बिल्कुल नहीं करेंगे, बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। इस तरीके से नहीं करेंगे कि इसको स्क्वायरिंग करेंगे या जैसे भी करना चाहें आप, इसमें दिमाग नहीं लगाएंगे कि सॉल्व करके हम x कैसे निकालें। हम क्या करेंगे, ऑप्शन का सहारा लेंगे, क्योंकि ये x की वैल्यू तो लिखी है, ऑप्शन का सहारा लेंगे, ऑप्शन को उठाकर यहाँ पुट करेंगे और जो ऑप्शन इसको सेटिस्फाई करेगा, इस कंडीशन को, वही ऑप्शन हमारा सही होगा। तो हम रिवर्स वे में मूव करेंगे, ना कि हम नॉर्मल तरीके से इसको सॉल्व करके x की वैल्यू निकाल कर ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जब ऑलरेडी हमारे पास ऑप्शन है तो हम क्या करेंगे, ऑप्शन को ही वन बाय वन पिक करके यहाँ पे सेटिस्फाई करेंगे। अगर ऑप्शन सेटिस्फाई करता है तो वो ऑप्शन हमारा आंसर हो जाएगा। अब सुनिए कैसे सेटिस्फाई करते हैं। x की वैल्यू चार ऑप्शन है, चार ऑप्शन में से कोई एक सही है। माइनस चार अगर मैं कंसीडर करता हूं कि ए ऑप्शन आपका है माइनस चार, यहां माइनस रखेंगे x के प्लेस पे तो माइनस चार में पाँच से गुणा कर देंगे तो माइनस बीस हो जाएगा, और माइनस सिक्स माइनस छब्बीस, अंडर रूट के अंदर माइनस छब्बीस मतलब नेगेटिव वैल्यू नहीं आ सकती, तो पहला ऑप्शन तो आपका ऐसा ही कैंसिल हो गया, ये ऑप्शन आपका कैंसिल हो गया। ओके, जीरो देखते हैं, अगर x zero है तो यहाँ x को जीरो रख देंगे तो जीरो इंटू फाइव जीरो हो जाएगा, minus six, zero minus six minus six होता है। अगेन अंडर रूट के अंदर नेगेटिव वैल्यू आ गई, मतलब ये भी ऑप्शन हमारा नहीं हो सकता। सी देखते हैं, सी x की वैल्यू अगर टू कंसीडर करते हैं तो यहाँ टू रखेंगे तो फाइव टू जा टेन, टेन माइनस सिक्स कितना होता है, टेन माइनस सिक्स फोर होता है, अंडर रूट के अंदर फोर आ गया मतलब टू मिलेगा, अंडर रूट के अंदर फोर मतलब क्या होता है टू, बीच में प्लस लिखा है। फिर x की वैल्यू अगर टू यहाँ रखते हैं तो फाइव टू जा टेन, पाँच दुना के दस और छः सोलह, अंडर रूट के अंदर सोलह कितना होता है चार, चार होता है, मतलब देखिए चार और दो कितना होता है छः होता है। लेफ्ट साइड में छः आ गया और राइट साइड में भी छः लिखा है, इसका मतलब सी ऑप्शन आपका सेटिस्फाई कर रहा है, सी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। और चार यहाँ रखेंगे तो चार पाँच बीस में से छः निकालेंगे तो अंडर रूट के अंदर चौदह बचेगा, अंडर रूट के अंदर चौदह मतलब परफेक्ट स्क्वायर नंबर तो है ही नहीं, तो हमारा सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से आपको क्वेश्चन को करना है, अपनी स्पीड को बूस्टअप करना है। मैं आपको समझा रहा हूँ तो स्लोली स्लोली समझा रहा हूँ, बट प्रैक्टिस करते वक्त आप अपनी स्पीड को बूस्ट करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा वैरायटीज़ के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे ताकि आपकी क्वेश्चन पे कमांड होगी और आप कम से कम टाइम में फटाफट आंसर लेकर आएंगे। और कोशिश करिए कि हिट एंड ट्रायल मतलब गेस करके आंसर करना, ऑप्शन का सहारा लेकर आंसर करना, अगर ये सब मेथड आप सीख गए तो डेफिनेटली और स्टूडेंट से आप आगे निकल जाएंगे, क्योंकि स्टूडेंट से ही मेन फाइट होती है। कंपैरिजन अपने आप को स्टूडेंट से ही करना है और ख़ुद से भी अपने आप को एनालिसिस करिए कि आप कितने लेवल पर हैं, आपने आपकी कितनी पढ़ाई हुई है, कितनी पढ़ाई आपकी बाकी है।
ओके, तो चलिए अगले क्वेश्चन पे हम बढ़ते हैं। ये आपका तीसरा क्वेश्चन है, if x minus Y बराबर सात, then what is the value of x minus पंद्रह पावर में थ्री है माइनस वाई माइनस आठ पावर में थ्री। आपको इसकी वैल्यू बतानी है सी जी एल 2017, चार ऑप्शन। देखिए एक कंडीशन आपको दी है x minus Y बराबर सात और यहाँ लिखा है x minus पंद्रह की पावर में थ्री है। अगर एक टाइम के लिए मैं आपसे कहूँ कि ये a लिखा है और इसको मैं कह दूँ कि ये b लिखा है, तो आप कह सकते हैं कि a का क्यूब और b का क्यूब, मतलब a का क्यूब माइनस b का क्यूब, यही तो लिखा है। और a के प्लेस पे क्या लिखा है, a is equals to x minus पंद्रह और b is equals to y minus eight, यही लिखा है। अगर हमने इसको a कहा तो a का क्यूब माइनस इसको b कहा तो b का क्यूब, तो a का क्यूब माइनस b का क्यूब और a बराबर x minus पंद्रह, b बराबर y minus eight, और इसी का मान हमें बताना है, इसी की वैल्यू हमें बतानी है, मतलब a cube minus b cube की वैल्यू हमें बतानी है। तो अगर आपसे कहूँ कि a cube minus b cube का क्या फॉर्मूला होता है, तो आप कहेंगे a minus B एक ब्रैकेट में, दूसरे ब्रैकेट में a square plus a b plus b square, ये होता है। ये लेफ्ट साइड में जो लिखा है इसी की वैल्यू हमें बतानी है। अब देखिए पहला ब्रैकेट कहता है a minus B, ये a है और ये b है, मतलब इन दोनों को घटाना है, सब्ट्रैक्ट कर देना है, माइनस करना है। A minus B, अगर दोनों को मैं घटा दूं, पहला ब्रैकेट a minus B कहता है, इन दोनों को घटा दूं तो लेफ्ट साइड में a minus B तो मिल जाएगा, यहाँ घटाएंगे तो यहाँ माइनस होगा और यहाँ घटाएंगे तो यहाँ माइनस, और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। तो यहाँ से आपको x minus Y मिलेगा, x और ये माइनस वाई, और फिर देखिए माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो प्लस आठ और माइनस पंद्रह कितना होता है, माइनस सात होता है। प्लस आठ माइनस माइनस प्लस और ये माइनस पंद्रह, तो प्लस आठ और माइनस पंद्रह माइनस सात होता है। अब ज़रा देखिए ऊपर x minus Y बराबर सात ऑलरेडी एक कंडीशन दे रखी है, x minus Y के जगह जगह पे अगर हम सात रख देंगे तो सात और ये माइनस सात, सात से सात कट गया, एक a minus B कितना मिल गया हमें, जब सब कट गया यहाँ पे तो ज़ीरो मिल गया, ये वैल्यू ज़ीरो के बराबर हो गई, मतलब ये ब्रैकेट हमें ज़ीरो मिल गया। तो ज़ीरो में अगर किसी भी ब्रैकेट से मल्टीप्लाई करें, किसी भी वैल्यू से मल्टीप्लाई करें, तो ओवरऑल क्वांटिटी सब तो ज़ीरो हो जाती है। मतलब a cube minus b cube क्या मिलेगा, पूरा ये सब ज़ीरो हो जाएगा, ज़ीरो मिलेगा। A cube minus b cube zero मिलेगा, मतलब इसकी भी वैल्यू क्या हो जाएगी, ज़ीरो। ए हमने इसको ही कहा था, इस ब्रैकेट को, बी हमने इस ब्रैकेट को कहा था। ओके, तो आंसर आपका क्या आएगा, ज़ीरो आएगा, ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा।
तो थोड़ा अच्छा क्वेश्चन था, ट्रिकी क्वेश्चन था और यूज ये फॉर्मूला आपको करना था। A cube minus B cube का क्या फॉर्मूला होता है, A minus B A square plus A B plus B square. Okay, चलिए अगले क्वेश्चन पे हम बढ़ते हैं। ये आपका अगला क्वेश्चन है, if x बराबर y plus z then x cube minus y cube minus z cube is, मतलब एक कंडीशन है और इसकी वैल्यू आपको बतानी है। CGL 2017 का पूछा हुआ क्वेश्चन है, चार ऑप्शन है। अब देखिए, अगर ये जो कंडीशन लिखी है इसको थोड़ा मैं प्रॉपर तरीके से लिखूं तो y को लेफ्ट साइड में लाऊंगा तो माइनस वाई हो जाएगा, z को लेफ्ट लेफ्ट साइड में लाऊंगा तो वो भी माइनस z हो जाएगा। तो अगर मैं कहूं कि y left side में आ गया तो लेफ्ट साइड में आएगा तो कुछ ऐसा दिखेगा, x y left side में आएगा तो माइनस वाई और z left side में लेकर आएंगे तो माइनस z बराबर ज़ीरो। मतलब राइट साइड से जब हम लेफ्ट साइड में वैल्यू को लेकर आते हैं तो माइनस, यहाँ प्लस के साथ है तो लेफ्ट साइड में आकर माइनस बन जाएगा, z भी प्लस के साथ है तो लेफ्ट में आकर माइनस जेड बन जाएगा, is equals to zero. अब देखिए, मतलब ये कंडीशन आपको दी है, ये दिया है आपको और इसकी वैल्यू बतानी है। अगर थोड़ा मैं इसमें मॉडिफाई करूं, कुछ चेंज करूं, तो देखिए इसको लिख सकते हैं x cube plus minus y का क्यूब प्लस माइनस जेड का क्यूब, ये आप लिख सकते हैं। मतलब अगर मैं आपसे कहूं थोड़ा सा अच्छे से कि ये x के जगह पर a लिखा है, माइनस वाई के जगह पे b लिखा है और माइनस z के जगह पे c लिखा है, तो क्या लिखा है ये, a cube plus b cube plus c cube, a cube plus b cube plus c cube, और x के जगह पे क्या है, a है, माइनस वाई के जगह पे क्या है, b है, और माइनस z के जगह पे c है। तो कंडीशन थोड़ा देखेंगे तो कंडीशन को हम क्या लिख सकते हैं, ये जो कंडीशन है a माइनस वाई के जगह पे देखिए b लिखा है तो हम इसको प्लस करके b लिख सकते हैं, क्योंकि माइनस वाई पूरा b है हमारा और माइनस जेड हमारा c है, तो प्लस करके c लिख सकते हैं। ये पूरा माइनस जेड क्या है हमारा, c है, तो माइनस के साथ हम c लेंगे तो यहाँ प्लस लिख कर c लिख देंगे और is equals to zero. अब देखिए, मतलब कंडीशन तो ये दे रखी है a plus B plus C बराबर ज़ीरो और आपसे a cube plus b cube plus c cube की वैल्यू पूछा है, ये गिवन है, ये दिया है और ये पूछा है। तो इससे पहले वाली वीडियोस में भी मैंने डिस्कस किया है कि कभी भी कंडीशन दी हो a plus B plus C बराबर ज़ीरो तो a cube plus b cube plus c cube की क्या वैल्यू होती है, थ्री ए बी सी। आज से आप याद रख लेंगे, जिनको पता है बहुत अच्छी बात है, जिनको नहीं पता है वो अब से याद रखेंगे कि a plus B plus C अगर ज़ीरो है तो a cube plus b cube plus c cube की क्या वैल्यू होती है, थ्री ए बी सी होती है। अब देखिए और आपको पता है अगर इस क्वेश्चन के बारे में बात करूं तो a के जगह पे कितना है x, तो थ्री, a के जगह पे x है तो x लिखिए, b के जगह पे कितना है माइनस वाई, तो यहाँ पर आप माइनस वाई लिखेंगे, और c के जगह पे कितना है माइनस जेड, तो इस c के जगह पे आप माइनस जेड लिख देंगे। बस इसी को सॉल्व करिए, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, थ्री एक्स वाई जेड, ये आपको आंसर मिल जाएगा। ये माइनस और ये माइनस मिलके प्लस बना देगा, तो थ्री एक्स वाई जेड आपका आंसर आ जाएगा। इसकी ये वैल्यू पूछा था ना, ये वैल्यू क्या है, ये वैल्यू क्या आंसर क्या होगा, थ्री एक्स वाई जेड हो जाएगा। तो ये बेसिकली फॉर्मूला है, हम कह सकते हैं कि ये हमारा क्या है, फॉर्मूला है, और इसी फॉर्मूले को हमने यूज़ किया। ये फॉर्मूला है कि a plus B plus C अगर ज़ीरो है तो a cube plus B cube plus C cube की क्या वैल्यू होती है, थ्री ए बी सी होती है। और a के जगह पे देखिए x था, b के जगह पे माइनस वाई था, c के जगह पे माइनस जेड था, तो यहाँ a के जगह पे x रखा, b के जगह पे माइनस वाई और c के जगह पे माइनस जेड, और सॉल्व कर लिया, हमें थ्री एक्स वाई जेड मिल गया, मतलब बी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। ओके, तो ये बहुत बेसिक से मैं बता रहा हूँ ताकि जिन स्टूडेंट को आता है बहुत अच्छी बात है, जिनको नहीं आता, बेसिक नहीं पता है, तो उनका बेसिक भी क्लियर हो जाए, और जिनको आता है वो वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड करके भी देख सकते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन पे हम बढ़ते हैं। ये आपका पांचवा क्वेश्चन है। If x minus two and x plus three are the factors of the equation x square plus k one x plus k two बराबर zero, then what are the value of k one and k two. आपसे के वन और के टू पूछा है, k one and k two, और आपको इक्वेशन दे रखी है क्वाड्रेटिक इक्वेशन, और क्वेश्चन कहता है कि ये फर्स्ट फैक्टर और ये सेकंड फैक्टर इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन के क्या है, फैक्टर्स है, मतलब ये फर्स्ट वैल्यू और सेकंड वैल्यू इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन के फैक्टर्स हैं। अगर ये दोनों इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन के फैक्टर्स हैं तो अगर हम इसको जीरो कर दें, इज इक्वल्स टू जीरो, तो यहाँ से माइनस टू राइट में जाएगा, तो हमें x की क्या वैल्यू मिल जाएगी, x बराबर टू मिल जाएगा। और यहाँ अगर हम जीरो कर दें तो x is equals to यहाँ क्या मिलेगा, माइनस थ्री मिल जाएगा। मतलब इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन के ये दोनों फैक्टर थे, तो इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन के जो दो रूट्स मिलेंगे, पहला रूट हो जाएगा x is equals to two और x is equals to minus three. या आप ऐसे भी कह सकते थे कि इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को, द्विघात समीकरण को सॉल्व करके x की दो वैल्यू मिलेगी, क्योंकि पावर दो है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, x की दो वैल्यू मिलेगी, एक वैल्यू दो होगी और दूसरी वैल्यू x की माइनस तीन होगी, ये भी आप कह सकते हैं। तो बस अब कुछ करना ही नहीं, हमें के वन और के टू फाइंड आउट करना है, तो x की वैल्यू तो हमें मिल गई है। तो अगर ये x और ये x इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन के रूट्स हैं तो ये दोनों x इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करेंगे। सेटिस्फाई करेंगे मतलब x की वैल्यू उठाकर हमें यहाँ रखना पड़ेगा। वन बाय वन हम दोनों वैल्यू इस इक्वेशन में पुट करेंगे। तो देखिए पहले हम x is equals to two put करेंगे, तो यहाँ टू का स्क्वायर फोर हो जाएगा, फोर तो फोर हो जाएगा यहाँ पे, और यहाँ टू पुट करेंगे तो two k one plus k two बराबर ज़ीरो। तो यहाँ से हमें two k one plus k two बराबर माइनस फोर, एक नंबर इक्वेशन, मतलब के वन और के टू में एक हमें इक्वेशन मिल गई। अब हम x की वैल्यू माइनस थ्री को इस इक्वेशन में पुट करेंगे, क्योंकि वो भी फैक्टर है इस इक्वेशन का, या फिर x की वैल्यू जो माइनस थ्री है इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगी। तो माइनस थ्री यहाँ पुट करेंगे तो माइनस थ्री का स्क्वायर नाइन होता है, तो नाइन यहाँ पुट करेंगे x minus three तो minus plus minus three k one plus k two बराबर ज़ीरो। तो यहाँ से आपको देखिए क्या मिलता है, minus three k one plus k two, और नाइन को राइट में लेके जाएंगे तो माइनस नाइन हो जाएगा। ये आप सेकेंड नंबर इक्वेशन कह देंगे। बस पहली और दूसरी इक्वेशन को आपको क्या करना है, सॉल्व करना है, और के वन के टू आपको मिल जाएगा। या फिर ऐसे भी आप कह सकते हैं कि के वन और के टू की वैल्यू यहाँ से उठाकर हम इसमें सेटिस्फाई कर देंगे तो हमें आंसर आ जाएगा, आंसर मिल जाएगा। बट चार ऑप्शन सेटिस्फाई करना थोड़ा सा ज़्यादा मुश्किल लग रहा है। और यहाँ पर देखिए के टू लिखा है पहले इक्वेशन में और सेकंड इक्वेशन में भी के टू लिखा है, मतलब अगर घटा दें, सब्ट्रैक्ट कर दें तो के टू से के टू कट जाएगा, के वन ईजिली मिल जाएगा। तो अगर पहली और दूसरी इक्वेशन को हम घटा दें तो आप देखिए यहाँ से ये माइनस हो जाएगा, ये माइनस हो जाएगा और ये माइनस हो जाएगा। तो इक्वेशन फर्स्ट और इक्वेशन इक्वेशन टू को हम जब घटाएंगे तो minus minus plus three k one और यहाँ two k one, five k one हो जाएगा, और यहाँ माइनस के टू और ये के टू, देखिए के टू से के टू कट जाएगा, is equals to minus minus plus नौ और माइनस चार फाइव आएगा, minus minus plus nine plus नौ और माइनस चार फाइव होता है, फाइव से फाइव कट गया, के वन हमें मिल जाएगा वन, के वन की वैल्यू वन मिल गई, किसी एक इक्वेशन में रख देंगे तो हमें के टू मिल जाएगा। अगर के वन यहाँ पे वन रखते हैं तो यहाँ टू वन जा टू होगा, और इस दो को हम राइट साइड में लेके जाएंगे तो माइनस चार और माइनस दो कितना होता है, माइनस सिक्स होता है, तो के टू हमें माइनस सिक्स मिल जाएगा। तो के की वैल्यू वन और के टू की वैल्यू हमें माइनस सिक्स, बी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। तो आप आपके ऊपर था कि आप इक्वेशन फर्स्ट और सेकंड को सॉल्व करके के वन के टू निकालिए, या फिर ऑप्शन से के वन के टू की वैल्यू यहाँ सेटिस्फाई कर दीजिए।
देखिए के वन वन था, के टू माइनस सिक्स था, के वन यहाँ वन रखते तो टू वन जा टू, और के टू माइनस सिक्स रखते तो टू और माइनस सिक्स माइनस फोर होता है, सेटिस्फाई कर गया। तो पहला ऑप्शन शायद नहीं सेटिस्फाई करता, हंड्रेड परसेंट नहीं सेटिस्फाई करता, और दूसरा सेटिस्फाई कर जाता। तो सेटिस्फैक्शन से भी आप कर सकते थे, या फिर डायरेक्टली के टू यहाँ लिखा था, यहाँ भी के टू लिखा था, तो पहले और दूसरी इक्वेशन को घटा देते तो के टू के टू कट जाता, के वन की वैल्यू आसानी से मिल जाती। ओके, आपका अगला क्वेश्चन है if x minus Y बराबर minus six and x plus y बराबर सोलह, then x square minus y square is. CHSL 2017 का क्वेश्चन है, चार ऑप्शन है। देखिए आपके पास दो कंडीशन दी हुई है, एक x minus y minus six है, x plus Y सोलह दिया है, और आपसे पूछा है x square minus y square की क्या वैल्यू होगी। तो कभी भी ऐसा मत करिएगा कि x minus Y बराबर माइनस सिक्स, एक्स प्लस वाई बराबर सोलह, इन दोनों को उठाकर सॉल्व करके x y निकालिए, फिर x y की वैल्यू यहाँ रखिए। ऐसा आपको बिल्कुल नहीं करना है। जब आपको दिया हो x square minus y square की वैल्यू फाइंड आउट करना हो और x minus Y और x plus Y already पहले से दिया है, कभी आपको ऐसा नहीं करना है, क्योंकि हमें पता होता है, हम लोग बचपन से पढ़ते आते हैं कि एक a square minus b square का क्या फॉर्मूला होता है, a minus b a plus b, ये फॉर्मूला होता है। और यहाँ पर लिखा है x square minus y square, तो x square minus y square क्या लिख सकते हैं फिर हम, एक ब्रैकेट के अंदर x minus Y और दूसरे ब्रैकेट के अंदर x plus Y, ये हम लिख सकते हैं। और इसकी वैल्यू निकालनी है, x minus Y दिया है माइनस सिक्स और x plus Y छान सोलह दिया है, तो सोलह छके छियानवे और माइनस है तो माइनस छियानवे, माइनस छियानवे बी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। आपको फॉर्मूला याद रखना है, आपको कभी ऐसा नहीं करना है कि इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करके एक्स वाई निकालेंगे आप और फिर यहाँ पुट करेंगे एक्स और वाई की वैल्यू, फिर ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, नहीं, ऐसा नहीं करना है। डायरेक्टली फॉर्मूला आप याद रखिए तो आप फटाफट आंसर करेंगे। चलिए अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। If three x plus two y बराबर सात है and four x minus y बराबर चौबीस है, then x minus Y की क्या वैल्यू होगी। चार ऑप्शन, CHSL 2017 का पूछा हुआ क्वेश्चन है। देखिए दो इक्वेशन हमारे पास है, पहली और ये दूसरी, और हमसे पूछा है x minus Y क्या होगा। तो हमें क्या करना पड़ेगा, इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करना पड़ेगा और एक्स वाई निकालना पड़ेगा। इससे पिछला वाला क्वेश्चन डायरेक्टली फॉर्मूला था तो हमने फॉर्मूला ही यूज़ किया, वहाँ पे दोनों इक्वेशन को हमने सॉल्व नहीं किया, क्योंकि उसमें पिछले वाले क्वेश्चन में x minus Y था, x plus Y था, बट यहाँ पर ऐसा नहीं है, यहाँ पे दो अलग अलग इक्वेशन दे रखी है, दोनों को सॉल्व करना पड़ेगा। तो देखिए क्योंकि ये बहुत बेसिक है, फिर भी एग्जाम में आया हुआ है तो हम इग्नोर नहीं करेंगे, हम बेसिक टू एडवांस सब देखेंगे। ओके, तो देखिए three x plus two y बराबर सात और ये क्या लिखा है फोर एक्स माइनस वाई बराबर चौबीस। अब इन दोनों को सॉल्व करना है तो यहाँ देखिए टू आई लिखा है, अगर ये भी टू आई हो जाए तो जोड़ देंगे दोनों को तो यहाँ प्लस और यहाँ माइनस कट जाएगा। तो टू आई करने के लिए पूरे में हम दो से मल्टीप्लाई कर देंगे, दो से मल्टीप्लाई। जब ये दो से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो चार दुना के आठ एक्स माइनस टू वाई और ये चौबीस दुना के अड़तालीस। अब ये फर्स्ट इक्वेशन और ये सेकेंड इक्वेशन दोनों को अगर आप जोड़ देंगे तो टू आई से टू आई कट गया, आठ एक्स और तीन एक्स कितना होता है ग्यारह एक्स, इधर अड़तालीस और सात जोड़ेंगे तो कितना होता है पचपन होता है, ग्यारह पचे पचपन। एक्स की वैल्यू हमें मिल गई, एक्स का मान मिल गया पाँच, एक्स हमें पाँच मिल गया। किसी एक इक्वेशन में पहले में रख दीजिए वाई मिल जाएगा, एक्स उठा के पहले में यहाँ रखेंगे, पाँच तिहाई पंद्रह, पंद्रह को राइट साइड में लेकर जाएंगे तो माइनस पंद्रह, सात माइनस पंद्रह कितना माइनस आठ, और दो से भाग देंगे तो माइनस चार, वाई मिल गया माइनस चार। मेंटली करने वाला ये सब थोड़ा क्वेश्चन है, आपको भी दिमाग लगाकर ऐसे ही करना है, ना कि बच्चों के तरह एक्स की वैल्यू यहाँ रखेंगे इस तरीके से थ्री इंटू फाइव फिर टू वाई बराबर सात, पाँच तिहाई पंद्रह प्लस टू वाई बराबर सात, फिर पंद्रह को राइट में लेके जाएंगे तो टू वाई बराबर सात माइनस पंद्रह तो माइनस आठ, तो टू फोर जा एट माइनस चार वाई मिल गया। इस तरीके से आपको नहीं करना है, ये बिल्कुल ये सब नहीं करना है। आपको एक बार एक्स मिल गया तो फटाफट आप थोड़ा सा अपनी स्पीड को, थोड़ी स्पीड डाउन हुई क्योंकि अपने इक्वेशन बना के थोड़ा लिखा है, एक्स की वैल्यू निकाली, लेकिन एक्स मिल गया और इक्वेशन आसान है तो डायरेक्टली वाई रखिए, मेंटली एक्स डायरेक्टली रखिए और मेंटली वाई निकालिए। ओके, तो इस तरीके से आपको निकालना था। एक्स पाँच मिल गया, वाई माइनस चार मिल गया, एक्स पाँच रखेंगे वाई माइनस चार रखेंगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, पाँच चार नौ हो जाएगा, ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। ओके, तो ये बेसिक क्वेश्चन था, फिर भी मैंने इसको कवर करना ज़रूरी समझा क्योंकि कुछ ऐसे मेरे भाई लोग होंगे जिनको बेसिक में प्रॉब्लम होती ही होगी कैसे इक्वेशन सॉल्व किया जाता है। तो चलिए अगले क्वेश्चन पे हम बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर एट है आपका, द वैल्यू ऑफ एक्स, आपसे एक्स की वैल्यू पूछा है, for which the expression first and four x plus two become equal is. CHSL 2017 चार ऑप्शन है, मतलब x की वैल्यू पूछा है क्या होगी जब ये वाले एक्सप्रेशन और ये वाले एक्सप्रेशन बिकम इक्वल, मतलब इक्वल हो जाते हैं। मतलब ये हुआ कि 12 माइनस सी सिक्स एक्स इक्वल हो जाते हैं फोर एक्स प्लस टू के बराबर।
तो x की वैल्यू क्या होगी? बस सॉल्व कर लेना है। माइनस सिक्स एक्स को राइट साइड में लेकर जाइए, चार एक्स पहले से पड़ा है तो टेन एक्स हो जाएगा, और टू को लेफ्ट में लेकर आके बारह के साथ घटा देंगे तो बारह और टू इधर आएगा तो माइनस टू टेन हो जाएगा, बारह में से दो निकल जाएगा दस हो जाएगा, दस से दस कट गया, एक्स कितना मिल गया हमें, वन मिल गया। बहुत छोटा क्वेश्चन था, स्मॉल सा क्वेश्चन, सेंटेंस थोड़ा अच्छे से पढ़ना था। ओके, अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। ये आपका अगला क्वेश्चन है, if x बराबर a plus one upon a and y बराबर a minus one upon a, then under root के अंदर x की पावर फोर प्लस वाई की power four minus two x square y square is equals to. C G L nineteen का क्वेश्चन है, चार ऑप्शन है। देखिए आपसे ये वैल्यू पूछी है अंडर रूट के अंदर, तो अगर आप देखेंगे तो ये अंडर रूट के अंदर ये लिखा क्या है, ये basically x square minus y square bracket close पूरे का स्क्वायर। इसको अगर आप ब्रेक करेंगे ना ए माइनस बी का होल स्क्वायर के फॉर्मूले पे, तो यही आपको मिलेगा, या आप इसको ये लिख सकते हैं, ठीक है। और स्क्वायर हटा देंगे अंडर रूट से तो फिर आपको मिल जाएगा x square minus y square, square से ये अंडर रूट हट जाएगा तो ये मिल जाएगा। और इसको अगर कहूँ कि ये क्या लिखा है तो ये x माइनस वाई एक ब्रैकेट में और दूसरी ब्रैकेट में x प्लस वाई, मतलब ये कि जो ये दिया था इसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है, वो बेसिकली ये है, इसकी वैल्यू निकाल लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। अब इसकी वैल्यू देखिए, x माइनस वाई चाहिए हमें, x प्लस वाई चाहिए, यहाँ x है और यहाँ y है, दोनों को x माइनस वाई को पहले माइनस करना है फिर प्लस करना है। x और y है, अगर दोनों में से यहाँ से x प्लस वाई निकालूं तो plus one upon a minus one upon a cancel, a और a कितना होगा टू ए, मतलब x प्लस वाई की वैल्यू हमें टू ए मिल गई, यहाँ हम टू ए रख देंगे, x प्लस वाई के नीचे हम क्या रख देंगे इधर टू ए, दोनों को जोड़ दिया है पहले x प्लस वाई, तो one upon a right side में माइनस वन अपॉन ए कट जाएगा, a और a to ए। अब हम क्या करेंगे, घटाएंगे, x माइनस ए को y को घटाएंगे, x माइनस वाई कर देंगे तो इस बार a से a कटेगा और ये वाला माइनस प्लस बन जाता है जब हम घटाते हैं तो। ओके, तो इस बार आपको a से a कटेगा वन अपॉन ए और यहाँ माइनस माइनस प्लस हो जाएगा जब घटाएंगे तो वन अपॉन ए, तो two times one upon a मिलेगा आपको। Two times one upon a मतलब two times one upon a ये मिल जाएगा ए एक्स माइनस वाई और एक्स प्लस वाई आपका टू ए हो जाएगा। ए से ए देखिए बीच में यहाँ मल्टीप्लिकेशन है, गुणा है, गुणा है, ए से ए कट जाएगा, दो दुना के चार, चार आपका ऑप्शन आ जाएगा, ऑप्शन डी आपका करेक्ट हो जाएगा, चार आपका आंसर आंसर होगा।
तो बहुत आसान क्वेश्चन था, सी जी एल 19 का पूछा हुआ क्वेश्चन था। चलिए अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। दसवां नंबर क्वेश्चन है, if x plus y plus z बराबर zero then what is the value of x square upon three y z plus y square upon three z x plus z square upon three x y. इसकी वैल्यू बतानी है और कंडीशन आपको दी है कि एक्स वाई जेड ज़ीरो है। ओके, अगर ये वैल्यू को थोड़ा मैं यहाँ लिखूं और फिर आप देखेंगे x square upon three y z plus y square upon three z x plus z square upon three x y. अब देखिए अगर हम नीचे डिनोमिनेटर से एलसीएम ले लें, हर से एलसीएम ले लें अगर, तो थ्री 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 आएगा और वाई जेड जेड एक्स और एक्स वाई है तो एक्स वाई जेड ये हमारा एलसीएम हो जाएगा। ओके, अब देखिए अब जो ये वैल्यू लिखी है इसको डिवाइड करते हैं इससे, तो थ्री से थ्री कटेगा, वाई से वाई कटेगा और जेड से जेड, एक्स बच जाएगा। ये एक्स जाकर न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो एक्स स्क्वायर और एक्स कितना हो जाएगा, एक्स क्यूब हो जाएगा, बीच में प्लस लिखा है, इससे इसको डिवाइड कर देंगे ये वैल्यू से, तो थ्री से थ्री कटेगा, जेड से जेड और एक्स से एक्स, वाई बचेगा, वाई जाकर न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई होकर वाई क्यूब और सिमिलरली ये आपका जेड क्यूब। मतलब ये जो वैल्यू लिखी है, जो क्वेश्चन लिखा है ये, आप उसको ये भी लिख सकते हैं। अब स्टार्टिंग में अगर आपने शुरू से वीडियो देखी है, स्टार्टिंग से वीडियो देखी है, तो आपको पता होगा कि x cube plus y cube plus z cube को हम क्या कहते हैं, थ्री टाइम्स एक्स वाई जेड कहते हैं। ये वैल्यू को three times x y z कहते हैं। स्टार्टिंग में ही मैंने बताया था कि a plus b plus c अगर ज़ीरो होगा तो a cube plus b cube plus c cube की वैल्यू थ्री ए बी सी। अगर आप स्टार्टिंग से वीडियो देख रहे हैं तो आपको समझ, समझ, सब समझ में आ रहा होगा। Upon three x y z, three x y z, तो इसको हम लिख सकते हैं थ्री एक्स वाई जेड। कब लिख सकते हैं, जब x plus y plus z zero हो, तो इसको हम लिखेंगे थ्री एक्स वाई जेड और नीचे भी three x y z cancel हो जाएगा और कैंसिल होने के बाद वन बचेगा, मतलब ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। ओके, तो इस पे बेस्ड स्टार्टिंग में ही, वीडियो के स्टार्टिंग में ही मैंने एक क्वेश्चन कराया था। तो इस वीडियो के अंदर टोटल हम लोगों ने दस क्वेश्चन सॉल्व किया। दस का दसों क्वेश्चन एसएससी का पूछा हुआ क्वेश्चन था। आप सीजीएल का एग्जाम कहिए, सीएचएसएल का एग्जाम कहिए, जिस भी एग्जाम की आप प्रिपरेशन कर रहे हो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा, क्योंकि ये एग्जाम के पेपर्स का ही क्वेश्चन है। तो होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको ईजिली मिल जाएगी। और इस वीडियो को अपने फ्रेंड में भी शेयर करिएगा ताकि उनको भी डिटेल में ये सब अलजेब्रा सीखने को मिले। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप अपनी पढ़ाई अच्छे से कंटिन्यू रखिए।